हाय दोस्तों, तो आज हम लोग आए हैं asus ROG Ally के लॉन्च पर और भाई ये लिटरली वर्ल्ड का सबसे पावरफुल हैंडहेल्ड गेमिंग डिवाइस है। टच स्क्रीन के साथ साथ इसमें आरजीबी जॉयस्टिक है और भाई ये विंडोज 11 पर चलता है, जिससे आप स्टीम, एपिक गेम्स, बैटल.नेट जैसी सारी लाइब्रेरीज एक्सेस कर सकते हो। प्लस इसके साथ ये छोटू सा किक स्टैंड भी आता है, जिसका फायदा ये है कि दोस्तों के साथ बड़े स्क्रीन पर अपने एक्सबॉक्स कंट्रोलर्स को कनेक्ट करके मस्त मल्टीप्लेयर गेमिंग भी कर सकते हो। वैसे काफी सारे मैक्रो कंट्रोलर्स भी हैं ROG Ally पर, जैसे इस बटन से आप कमांड सेंटर एक्सेस कर सकते हो और टच स्क्रीन होने के चलते ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो और साथ ही में वॉल्यूम मीटर भी। और ये जो कमांड सेंटर मेन्यू है ना, ये आप गेम खेलते खेलते भी एक्सेस कर सकते हो। एनीवे, कमांड सेंटर के टॉप पे यहाँ पे ऑपरेटिंग मोड्स है, साइलेंट पे अभी तीन मोड्स है यहाँ पे हमारे पास, performance mode and turbo mode. Silent पे अगर आप सेट रखोगे तो बैटरी कंजम्पशन कम से कम रहेगा। बाकी कंट्रोल मोड से आप गेम पैड और डेस्कटॉप के बीच में टॉगल कर सकते हो। एक काफी इंपॉर्टेंट फीचर है एफपीएस लिमिटर जो हमें यहाँ पे दे रखा है, जिसका यूज करके आप अपने गेमिंग का एक्सपीरियंस एनहांस कर सकते हो किसी भी फ्रेम रेट पर लॉक करके। बाकी वही यहाँ पे आप अपनी रेजोल्यूशन को भी टॉगल कर सकते हो 720p और 180p के बीच में, और साथ ही में रिफ्रेश रेट को भी टॉगल कर सकते हो 120 हर्ट्ज और 60 हर्ट्ज के बीच में अपने बैटरी कंजम्पशन के हिसाब से। और वैसे यहाँ पे मेरे को एक और इंटरेस्टिंग फीचर दिखा था, वो था ये रियल टाइम मॉनिटरिंग, जिससे आप अपने सारे स्टार्ट्स देख सकते हो, सीपीयू यूजेज कितना हो रहा है, जीपीयू यूजेज कितना हो रहा है, एफपीएस कितने दिखा रहा है, टेम्परेचर कितना जा रहा है डिवाइस का, and battery consumption. And last में यहाँ पे एलईडी ब्राइटनेस मीटर दे रखा है आपकी जो आरजीबी जॉयस्टिक है उसकी ब्राइटनेस कंट्रोल करने के लिए। वैसे लाइट्स को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे अलग से आपको सेटिंग्स में मेन्यू दे रखा है, स्पीड एडजस्ट कर सकते हो, साथ ही में ब्राइटनेस भी। प्लस यहाँ पे अलग अलग मोड्स के बीच में भी टॉगल कर सकते हो, जैसे रेनबो मोड में आप स्पीड एडजस्ट कर सकते हो लाइट की, जैसे ब्राइटनेस जीरो करके कोई भी लाइट नहीं दिखेगी, पर वापस से ऑन कर लेते हैं। और इसका डायरेक्शन भी आप चेंज कर सकते हो कि किस डायरेक्शन में रेनबो घूम रहा है और कौन से कलर स्कीम के साथ ये आपको रेनबो घूमते हुए दिखेगा। तो भाई लाइट को कस्टमाइज करने के यहाँ पे काफी सारे ऑप्शंस है, आराम से एक्सप्लोर कर सकते हो आप सेटिंग्स के मेन्यू में जाकर, और बैक करना हो तो यहाँ से टॉगल कर सकते हो इस मैक्रो से। खैर अब आरजीबी जॉयस्टिक और लाइटिंग की सेटिंग्स तो आपने देख ली है, पर ऊपर की साइड पे हमें यहाँ पे चार ट्रिगर बटन्स दे रखे हैं, दो दोनों ही साइड्स पे, और साथ ही में यहाँ पे टॉप पर कुछ इनपुट आउटपुट पोर्ट्स हैं, 3.5 mm jack, micro SD card slot भी है अगर स्टोरेज एक्सपैंड करनी है, डिस्प्ले आउट के लिए यहाँ पर पोर्ट है अगर बड़े मॉनिटर्स में कनेक्ट करना है, और साथ ही में type C USB charging port. बाकी फिजिकल वॉल्यूम कीज भी दे रखी है, और साथ ही में यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर भी है। And last but not the least power button है यहाँ पे, जो एक फिंगरप्रिंट स्कैनर की तरह भी एक्ट करता है। एंड बैक साइड पे दो एक्स्ट्रा ट्रिगर बटन्स दे रखे हैं। वैसे मुझे एक मस्त बात ये लगी कि जितने भी मैक्रोज और ट्रिगर्स दिखते हैं ना आपको ROG Ally पर, उन्हें आप इजीली रीअसाइन कर सकते हो किसी भी कमांड के साथ। बाकी वही ओवरऑल बिल्ड प्लास्टिक है और सामने की साइड दे रखे हैं स्टीरियो स्पीकर्स।